भारत की आजादी के बाद हिंदुस्तान के संसदी इतिहास में मध्यप्रदेश विधान सभा के अंदर अन्याय के खिलाफ पर्चे फैक कर दस्तक देने वाले प्रथम व्यक्ति जग्दीश उपाध्याएं। जवलपुर जिले की सबसे बड़ी तहसील सिहोरा। आठ अप्रेल उन्नीस सो तैतालिस में जण में जग्दीश प्रसाद उपाध्याएं। उच्छ सिक्षा प्राप्त अनेक गुणों से संपन्न हर्फन मौला व्यक्तित्व हैं। बच्पन में ही पिता का साया उड़ मारामबती भाई के ऊपर दो भाई एक बहन का दायत तु था। अठारा वर्स के थे तभी सावित्री देवी के साथ विवाह बंधन में बंधे। पारिवारिक जीवन संभालते हुए पत्रिकारिता से जुड़े। जवलपुर जिले से निकलने वाले अखवारों में लिख पत्रिका निकाली खोज। पाटकों ने खोज को पसंद किया। 23 वर्स के थे तभी से राजनेतिक जीवन की शुरुआत हो चुकी थी। जनसंघ पार्टी के सिहोरा मंडल महामंत्री के दायत्तों के साथ जनसंघ मंडल सह मंत्री के पतपर भी रहे। जनता युवा मोर्चा से मंत्री भी रहे। अन्याय के खेलाफ संघर्ष करने वाले व्यक्ति अनेक आंदोलन के प्रेयरख रहे। इस दोरान खेतौला बाजार सिहोरा की कई सिक्षन संस्थाओं को अपने आंदोलन वा ततकालीन मुख्य मंत्री स्यामाचन सुक्ल का घेराव कर विद्ध्याले का सा 1971 में मध्यप्रदेश की विधान सभा के अंदर प्रवेश कर परचे फैके। भारत की आजादी के बाद हिंदुस्तान के संसदिय इतिहास की प्रथम व्यक्ति हैं जिन्होंने विधान सभा के अंदर प्रवेश कर अन्याय के खिलाप दस्तक दी। सदन ने इसे सदन की मानहानी बताया और दंड स्वरूप जेल गए उस समय के समाचार बीबीसी ने सदन में अजनभी का समाचार भी प्रसारिक किया बारा एक 1976 को उन्हें मीसा एक के तहत गर्फतार कर जेल में डाल दिया गया उन्होंने आपात काल का बिरोत किया अख़वारों में लिखा पर्चे बाटे जेल में उन्होंने तरह तरह की यातनाएं सहीं इमरजेंसी के समाप्थ होते ही अपने मित्र राज नरायन जी, मधू लिभे, लाडली मोहन निगम, जार्ज पर्नांडेस, ग्यानेश्वर मिस्र, जमना प्रसाद, सास्त्री, एबं सनद यादोजी की सभाओं का संचालन किया जन्ता पार्टी के विभाजन के बाद लोगदल की टिकेट पर विधान सभा का चुनाव लगा, ततकालीन भारक के प्रधान मंत्री चौधरी चण सिंग जी की मंच का कुसल संचालन भी किया परिष्थितियों ने माता बिरासनी की तीर्ष इस्थली बिरसेंपुर पाली जिला उमरिया में लाच होगा, पर उनके कारियों ने उन्हें नहीं छोगा, अपने अखबार जनसताय को साथ ले, चालिस वर्सों से जनसेवा करते रहे, अनेक आंदोलनों के संचालक, प्रख घर सील रहे, कहीं उन्होंने खुद के लिखे कुछ नाटकों का मंचन किया, तो कहीं अपनी कविताओं के रंग बिखेरे, एक राजनेतिक नेता, समाजिक, कारेकर्ता, स्रमिक नेता, विचारक, पुसल वक्ता, कहानी का लेखक, कवी, पत्रका, पुरातत्य अन्वेसी, आ और अविराम चलने वाले यात्री जग्दी सुपाध्या है, उन पर यह आरोप लगे कि वे बार-बार रास्ते बदलते रहते हैं, उनका पचास वर्सों का पत्रिकारिता का सफर रहा, उम्र के अपने इस पड़ाव में कुछ बड़े ऑपरेशन से गुजरने के बाद भी वे अपनी अस्वस्तता से जूज रहे हैं, हम उनके स्वस्त होने की कामना करते हैं, और उनका हारदिक अभिनंदन करते हैं, मैं वो राख हूं जो आग रखा करता हूं, मैं वो नीर हूं जो रोज बहा करता हूं, जान कर भी अन्जान रहा करता हूं, राही ऐसा हूं जो र कर दो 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 झाल झाल